एक बार धुरुब अपने पिता राजा उत्तानपाद की गोद में बैठने के लिए उनके पास आने लगे। तभी उसकी सौतेली मा सुरुची ने उसे डांट फटकार कर भगा देती है और कहती है कि यदि तुझे अपने पिता की गोद में बैठना है तो तुझे मेरी कोक से जन्म लेना पड़ेगा। दुखी धुरुब अपनी मा सुनीती के पास आकर पूछने लगा कि मुझे अपने पिता की गोद से क्यों भगाया गया? पिता जी ने मुझे अपनी गोद में क्यों नहीं बिठाया? सुनीती ने अपनी फूटी किस्मत पर रोते हुए कहा कि प् मंत्र का जाब करने लगे। तब धुरुब की करुण कुकार से भगवान विश्नु प्रकट हुए और उसे अपनी गोद में बिठाकर उसे ब्रह्म ज्यान दिया तथा उत्तर दिशा में भक्ती और तपस्या के प्रतीक के रूप में एक तेज चमकीले तारे के रूप में बैकुंट में स्थान दिया। दोस्तों, आज भी धुरुवतारा उत्तर दिशा में भक्त धुरुव की भक्ती और तपस्या के प्रतीक के रूप में चमक रहा है।